आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी हमारी खास पेशकश नगर संग्राम में आप सभी का स्वागत है जिस तरह हांडी का एक चावल ही पूरी हांडी का हाल बया करने के लिए बहुत माना जाता है ठीक उसी तरह है निकाय चनाओ आगामी लोग सभा चनाओ नस्दीख है ऐसे में निकायच नाओं के नतीजे कहीं ना कहीं क्या जनता का मूड है जनता का रुझान किस पार्टी की तरफ जादा है जनता किस पार्टी की तरफ जादा जुकाव है जनता का ये माना जाता है और उसी निकाय चुनाओ को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टिया भी अब अपनी जोर आजमाईश दिखाने में लगी हुई है तो जो है एक तरफ लखनाओ में चार मई को निकाय चुनाओ है तो ऐसे में तमाम पार्टियों के जो सभी दिगज नेता है जो मेरबत के प्रत्या अब काफी नजदीक है बहुती जल्द लखनाओ में निकाय चुनाओ होना है ऐसे में जो तमाम पार्टियां है वो अब हर एक वाड में हर एक एक तपके के जनता के बीच पहुच रहे है ताकि जनता का जादा से जादा समर्थन उनको मिल सके तो वहीं अगर लखनाओ नग रहास में दर्ज करा दें तो वहीं कॉंग्रिस पत की प्रत्याशी संगीता जस्वाल से भी हमस दौरान भाचीत करने का प्रयास करेंगे क्योंकि लखनाओ नगर निगम सीट की एक ऐसी सीट है जो कहीं न कहीं अब यूपी की निकायच नौक के होट सीट बन गई है चूकि अगर लखनाओ की बात करें तो ये यूपी की राजधानी है और ऐसे में इस सीट पर 28 साल से ही भाचपा का कबजा रहा है तो कहीं न कहीं अब हर एक पार्टी के प्रत्याशी सीट पर जीतने का प्रयास करेंगे ताकि वो जो जनता का बहुमत है उनके समर्थन म्याय और व हम से संगीता के पती राजेश यस्वाल प्रसिद्ध है जनता की हर समय सेवा करते हूँए वो नजराते हैं और समाध सेवी के नाम से ये दंपत्थी जाने जाते हैं क्योंकि अzk Register इस दंपत्थी को लोगों के बीच रहते हुए देखा गया है और संगीता जैस्वाल और र रूप में जाने जाते हैं कुरोना काल में भी इन्होंने लोगों की काफी हद तक मदद की थी यही वज़ा है कि अब इन्हें ऑक्सीजन मैन के नाम से भी जाना जाता है तो संगीता जैसवाल जो कॉंग्रेस पद से प्रत्याशी बनाई गई है मेयर के लिए तो उनके पती र दिखाई दे रही है साथ जनता की हर समय सेवा के लिए दमपत्ती मौजूद रहा है यही वज़ा है कि यह दमपत्ती काफी जादा लोगप्रिया है और अक्सर समाथ सेवा करते हुए नजर आ रहा है तो लखनव मेयर सीट पर मुकाबला काफी दिल्चस्प हो चुका है क्य रहा है तो इसे बीच हमारे साथ कॉंग्रेस मेयर पत की प्रत्याशी संगीता जयन और उनके पती राजेश कुमार भी हमारे साथ मौजूद है सर पहले तो मैं आप दोनों का प्रैम ट्रीवी पे बहुत स्वागत करती हूँ संगीता जयस्वाल जी आप इस बार कॉंग्रेस की तरफ से अपनी दावेदारी पेश कर रही है और ऐसे में आप लोगों के बीच जा रही है लोगों से समर्थन भी मांग रही है तो किस तरीके से लोगों का साथ आपको मिल रहा है हलो तो हम संगीता जी से दुबारा संपर्क साथने का प्रयास करेंगे लेकिन अब निकाल चुनाव की जंग कफे जादा करारी हो चुकी है क्योंकि हर एक पार्टिया साम दाम दंड भेद सभी नीतियों का इस्तमाल करते हुए अपनी पार्टी की जीत की दावेदारी पेश कर रही है यही वज़़़ है कि अब सभी प्रत्याशी हर एक पार्टी के प्रत्याशी सुवक्त चुनावी मैदान में उतर चुके हैं वही अगर लखनव की बात करें तो ये सीट अब न अपनी जीत का दावा कर रहे हैं और 28 साल से इस सीट पर भाचपा का कभजा रहा है और अबheadedres में निकाय चुनाव होने हैं दोहजार 24 के लोग सभच चुनाव से पहले ये निकाय चुनाव हो रहे है तो ऐसे में निकाय चुनाव को कही न कही एक लिटमस ठेस्ट या ये कह की semi final test की तरह देखा जा रहा है क्योंकि ये वही चुनाव के जहें क्योंटा चुनाव होता है यहीं वज़ों प्रत्याशी है वह लोगों के बीच पहुंच रहे हैं और लोगों के साथ अपना जादा से जादा समय बिता रहे हैं ताकि जादा से जादा जनता का जो जनधार है वो उनको मिल सके तो एक बार फिर हमारे साथ कॉंग्रिस पद से प्रत्याशी संगीता जैस्वाल जी जूर चुकी है संगीता जी मैं एक बार फिर से पहले तो प्रायम टीवी पर आपका बहुत स्वागत करती हूँ संगीता जी इस बार आप पर कॉंग्रिस ने भरोसा जताय है ऐसे में आप लगातार लोगों के बीच जा रही है तो किस तरीके से लोगों का सवर्थन आपको मिल रहा है लोग हमें काफी दिनों से जानते हैं और जानते हैं कि मैं किस तरह की मैला हूँ सोशल वर्क से जुड़ी रही हूँ इसलिए उन्हें पूरा भरोसा है इसमा बाकी और जो लोग नहीं जानते उनकों में बताना चाहूंगी कि हमारा सोशल वर्क हम काफी सालों से करते रहे हैं कोरोना टाइम में बहुत कोरोना टाइम में कबारे में बलकी बेरे हजबन आपको बताएंगे बहतर क्या-क्या हम लोग किस दौर से गुजरे हैं किस दौर से हम लोग ने आप बताएंगे जी राजी जी करोना काल में किस तरीके सापने लोगों की मदद किया आप ये भी हमारे दर्शकों तक पहुचाईएंगे जी जी करोना है तो कुछ समय हम लोगों किस दौर से जी करों कि यहीं आरके पहले से रोशनी बनाई और रुपरहर और रात मुचाईएंगे जो हमारे लख्रों में खंदी है रामकली नाम से उसकी बिलिए जब पतातिला उसके पोई भुजरेंग जोस्ता नहीं हो पा रही है सो हम लोग उसके लिवी पूरा जदी गुजरें लेकर सारी दिश्काय में लिए इसके साथी साथ के जितना भी हमारे कनाहिए उसक क्लाकार है उक्ता पजार्यक्ट हूं संगीता जी जब मैं आपके बारे में पढ़ रही थी तो मैंने ये पढ़ा कि शायद यह आपका पहला चुनाव है और आप अब तक हाउस वाइफ रही है तो अचानक से हाउस वाइफ से राजनीती में आना काफी रोमांचक लग रहा है बिलकुल आपको लग रहा होगा लेकिन सोशल वर्क से जुड़े होने के कारण मुझे लगता है आम जन तक पहुँचने में मुझे जादे आसानी होती है और यही सब कुछ बाते के बता रहे है कोरोना काल के दोरान कुछ ऐसी इस्तिती पैदा हुई कि इस माहौल में मुझे लगा कि मैं यह सई समय कि मैं भी इसमें कूच जाओं संगीते जब 2020 के जो निकाय चुनाओ है यह काफी नजदीक है तो ऐसे में आप कौन-कौन से मुद्दो को लेकर जनता के बीच पहुच रही है मेरा सबसे बड़ा इंपॉर्टन मुद्दा है ट्राफिक जैम सैनिटेशन जो पूरे का धेर लगता चला जा रहा है इस शहर में इस शहर को तो आप आतियासिक शहर के नाम से जाते हैं इकना सुन्दर शहर है बाहर वाई लोग कहते हैं बहुत ही अच्छा है लगता है लेकिन अब इसको हाट ऑफ दे सिटी आएंगे जो इसकी धड़कन है जो पुराना लगता हो वहां आप देखें जगा जगा मतलब लोगों के व्यापार जहां होता है जहां देते हैं उन जगहों पर बीचों बीच अगल बगल घर है और बीच में एक पुड़ा घर का बड़ा सक्ट को तयार कर रखा है जहां पर घरों से तो पुड़ा उठने लगा है रेगुलर हो लेकिन वह पहुचता उनी आबादियों में उनी लोगों के बीच यह तो सबसे बड़ा मुद्ध है ट्राफिक जैम आपका समय भी बरबाद करता है आपके फैनांस पे भी असर डालता है यह यह बहुत बड़ा मुद्ध है महिला सशक्ति करण के लिए मैं जबूर बात करन करना चाहूंगे मैं उनको ताकि वह सीधे रासूट लेवल पे हमको जो सुबदा मिल सके वह घर बैठे अपना काम कर सके अपने बच्चों को सभाव सके अपना घर सभाव सके फिर आया पेजल की समस्या बहुत हमने देखी है चुकि मैं इस इन्ही बस्तियों में रही हूं कि पूरा घेर लगा हुआ ट्राफिक जैम हमें बच्चों को स्कूल भेजना होता है या हमें खुद निकलना होता है तो एक टाइम लिविट पहुंचने अगा 20-25 मिनिट उसका डियर बुना दो गुंटा हमें लेकर तब निकलना पड़ता है यह सब समस्याओं का निदान बहुत जरूरी है ठीक है संगीता जी लखनव नगर निगम की सबसे बड़ी सीट है और कहीं न कहीं यह हौट सीट भी और इस सीट पर 28 साल से भाजपा का कबजा रहा है लेकिन आप जब हर एक एक वार्ड में जाती हैं लोगों से मिलती हैं तो क्या आपको लगता है कि को धोका दी रहा है सतर साल से जो विकास कॉंग्रेस दी किया था उसको उन्हों ने उसकी रफ्तार ही एकदम धीमी कर दिये यहां अगर आप इधर बस्तियों में आए पुराने शाहर के बस्तियों में जिए हम रहते हैं उधर तो विकास के नाम पे आपको कुछ नहीं उसके उन्होंने थोड़ा बहुत अपना वो भी भाश्पा को तो मैं नहीं कौंगी श्रेद हुए लेकिन जो भी दूसरी पाटिया आई थोड़ी बहुत उन्होंने अपना काम किया नए शेहर को विक्सित किया लेकिन जो एक समग्र विकास लगनों का होना चाहिए था वो इधर गुम्पी-णगर साहीड में उन्होंने वाटर लॉगिंग उन्होंने गंदा पेजल वहां पूहने ऐसी कोई समस्या का सामना ने गए ट्राफिक जैम हमको लगता है इधर ये देखते हैं उधर जाते तो एक ओरेज उबे में ट्राफिक निकलने लगती है बिलकुल बहुत भेंकर जाम कर यह लगता है लेकिन यहां का जाम कर पहरा है और आप और आप समासेवा से काफी लंबे समय से जोड़े हैं जी राजीश आप समासेवा से काफी लंबे समय से जूड़े हैं और आप ऑक्सीजन मैन की नाम से भी जाने गए है कुरोना काल में जिस तरीके साफ ने लोगों की मदद की है लेकिन अब 2020 का निकाय चुनाओ है और आपके सामने तमाम बड़ी पाटिया है तो क्या यह आपको चुनाओ चुनाओ लग रहा है यह चुनाओ अगया तो कि मैं मानता हूं आपने बताए कि अठाइस सालों से दीजेती है जी लेकिन अठाइस सालों में हमारे लखनों का विकास के आउगा आज मैने जब मुझे ना दिसंबर के आसपास बोला गया कि आप बेर के तिक्यासर जुनाओ अपने बारे में बताया लोग पता ही तो आज अचानक हमारी पहले सीफ चेंज करे जाती है उसके बाद एक डभी कंडियेट को खड़ा कर दिया जाता है ज्योंको पता है यह कि लोगो कि इस बार इसी वी आलत में बीजेती हम लोग जीत नहीं पाएंगे बीजेत जीत नहीं पाईगे, इसलिए उन्होंने कितमी कंडिनेट को लाकर कर दिया, वो अपना चुनाव अपने पत्याशी से आखड़ों पर लखड़ा रहे हैं, एक आम आदमी जो 2022 के बाद से 2020 से एक इस कुरोना की टाइम से ऐसा हो गया लखनों में कि लोग सिर्फ लाज जारजे अब मैं आपको 2021 कि बाद बता हूंगा, तो हजार इकिस में आपको याद होगा, अपरेल में कुरोना आया था, और आपका छोटा से प्लांट ऑक्सेल प्लांट है, उस प्लांट पे हम लियाम से सलिंगा सप्लाई हो रहा था, तो भी बहुत पुराना प्लांट हमारा और समय सकता है, इसो सेंड़ा पैंडे बना रहा था, मैंने इस बिना किसी सोचे समझे, जरीबों के लाइन अलग कर दिया, अश्पकालों को अलग कर दिया, हर एक के लिए अलगों के सब की ब्रुष्ता कर दी, और एक लिग, मैं कभी भी फैट्टी नहीं जाता हूं, सिर्क द बुर् लगा तो इन्हों ने हमारे चीनकर शुरू कर दिया, और सारे, जोने मेरे चीनकर को छीन nights, उनको चालू करने के लिए, जमारे बेटे को तीन मेनेतक हिड्ने तक करना है तीन दिन स्था, इन दिन तक, तीन दिन के बाद जब बहुत आप लोगों ने पेपर में, जा किसी की सेवा करना गलत बात है, और यहीं पर यह नहीं रुके, इन्हों ने तो यहां ताहद कर दिया, कि फैट्टी से हमारे टैंकर तो ले गया, बेटे को ले गया, जब मीडिया में वह सब को छोड़ के चले गया, बेटे को मेरे, फिर क्या हुआ, मैंने फिर उसके जो नहीं लड़ेंगे, इनका जब तक हम इनको इस देश से बाहर नहीं कर देंगे, हम चैन से नहीं बैठेंगे, जब एक आमाज में जोच लेता है, तो मुझे लगता है, सब तो सब कुस्तों हासिल मिलेगा जूर कि यदि हमारे कर्म अच्छे हैं, तो हमें पता है, कि इस भागे ते, जिसका अगेज में हाई कोड गया था, इन्हों ने मेरे पास पेसर बनाया, मेरे पास कुछ लोग को भेजा कि भाई संधोता कर लो, अब मैं आपको उन्नी सतर को दूना दोगा, मैं नहीं, आप एक काम करो, जो आपकी वज़े से हमारी फैट्क में पांच आया लोग मरे हैं, उसका कौन हिसाब देगा, आप ऐसा करो, हम कही से भी लाके देंगे, तो चारी हम देंगे, आप लोग दो दिन के लिए जेल चले जाओ, तो आपकी सजा यही है, मुझे वो दिन याद है, जब एक एक गैस लिंगा के लिए लोग बचारे परिसान हो रहे थे और यह लोग, सिर्क अपने पैसे को बचाने के लिए, अपने भष्टाइचार बढ़ाने के लिए इनोंने सारे चाम दाम दर्बेर का रखे थे, बहुत एक बाप दो आपको नहीं पता होगा, मैं आपको बाप पताहँगा, जो साहिद आपनोंको नहीं पता होगी, ने प् जियों निकला से और जियों में ने लिखा कम्पनियों को अब आप 25 रुपए 22 पैसे में गैस देंगे अच्छा कौन सा इंसाफ है बिल्कुर इसका बतला है जिस दौर में आपके जुरत थी आपका प्लिक जगा जाएंगे आप बिलीब ने करेंगी जो करोना आया तो पर बन चीक है संगीत जी अभी जैसे की मुझे राजेशी ने बताया कि किस तरीके से आपने करोना में लोगों के लिए काम किया और कहीं न कहीं आपको काफी ज़ादा परिशानियों का सामना भी करना पड़ा कई लोगों के दौरा या कई बड़े नेताओं के दौरा ये भी कहा लेकिन अब जब दो हजार तेस का निकाय चुनाव है और आप महिला होकर चुनाव लड़ रही है तो ऐसे में आप अपने चुनाव लड़ने का श्रे किसको देंगी श्रे किसको दूंगी जी श्रे हमारे वाक्त जाहिर सी वात है हम लोग मिलकर ने बहुत दोनों ने काम किया है लेकिन चुकि यह हमेशा लाइम लाइट में हमेशा आगे रहे हैं श्रे इनको जाता है यह मेला सीट होने वाई से मैंने का नहीं मैं आगे बढ़ूगी उझे श्रे तो आपने पती को दे दिया लेकिन जब आप राजनीती में आई तो आपका रोल मॉडल कौन था प्रियंका गांधी मैंने उनको भी देखा जूचते हुए जिस तरीके से जब आपने प्रियंका गांधी को जूचते हुए देखा कि वो लगा था लड़कियों के लड़ रही है तो किस तरीके से प्रियंका गांधी वाड़रा ने आपको प्रिद किया या क्या कुछ बात उनके आपको इतनी जादा पसंद आए कि आप पिर कॉंग्रस में शामिल हो गई वो जुझारूपन एक आप कितना भी आप कॉंग्रस हो एक कहते हैं डिमोटिवेट्स लोग करते रहते हैं लेकिन एक जुझारूपन मैंने उनमें देखा है जो चीज है सच वो सच है उसके लिए वो खड़ी रहती है तो क्या इसी आपके साथ जो वाक्या हुआ क्या इसने आपको इतना मोटिवेट किया कि आपने ये सोचा कि आप राजनीते में आकर कुछ करेंगे ताकि लोग परिशान ना हो लेकिन जब मुझे राहुल जी की ये भारत जोरो अंदोलन की बात पता तदी तो मुझे साइट मुझे सामिल होना चाहिए तो मैं अपने आप सामिल वाँ और पता नहीं कैसे फिरंगा जी की राहुल जी की हमारे उपर निजा पढ़ी है जैसे जिए लोगों ने ज्यांका जो पुझे बहुता है जो जो भी आपने परसिल लेवल पर करते थे वह में अब एक सबस्क्राइब कर रहे हैं जो जो खतम करना है इसके लिए जाए जो इए पर लिए बढ़े बेचना पड़े मैं बेच करके भी इसको सब्सक्राइब करना है संगीता जैस्वाल जी आपका मुकावला एक ऐसी पार्टी से है जिसका 28 साल से स्टीट पर दबबा रहा है तो क्या आपको कोई मुश्किल लग रही है या आपको क्या लग रहा है कि क्या क्यों चुनौतिया आपके रास्ते में आएंगे इस दौरा है उनों ने चुनौतिया हमारे चौड़ दी है चुड़के हमारे एक्जैंपल से स्मार्ट सिटी का सामने दे दिया है जिसको की जन्का शाफ नकावी एक स्मार्ट सिटी के नाम पे खुछ भी नहीं है आपर वही ट्रैफिक जैम्स वही सड़के दम सूटी-पूटी कु कहते जो अपनी वाइफ के साथ अकसर मौजूद रहते होंगे जब वो प्रचार में जाती होंगे जब वो लोगों के बीद शमर्थन मगती होंगी तो आपको किस हथ समर्थन मिल रहे है या जब लोगों को पता चल रहे हैं कि आप चुनावी मैदान में उत्रे हैं तो लोगिस हथे वोह इतना फ़रोससा जता आ रहे आपको कि जहां भी जाते हैं यह नाम होता है तो एक नाम सill kisses और चुनकर यए सब्सक्राणेंगे euros और लगनम फिर मार्य ने ने वर्तों अभी मुझे लगता है क्ई आज-फास के चिलों से फोन आता है बिया वह एक्षिद मैन है जो तो अपर नहीं है तो पहुंग खुशी में भीन.. कि यदि इसी तरह से इस बार जंता ने सपोर्ड करा तो बहुत की चेंज होने जा रहा है आप तेरा मई को देखेंगा पिस लखनों में क्या चेंज देखेंगे आपको संगीतेज अगर आपको जंता का पूरा समर्थल मिलता है और अगर आप एक प्रचंड बहुमत के साथ जीती है तो वो पहले प्रमुक काम कौन से होंगे जो आप सबसे पहले कराई हो सबसे पहले शहर को ठाफिक जैम से निजात दिलाना साफ सफसाई का ध्यान रखना एक बर ये लाई में आज쓰ाते हैं तो फिर दीरे दीव चीज चे लिए तो महिलाओं के लिए आपके रणीती क्या है? यूझ कि आज भी अक्सर इसे सामने आते हैं जिसमें प्यर्ट देखा है महिलाओं के साथ चोरी हो जाती है कही ना कही भी बलाधकार की मामिले यूपे में बर करार है बिल्कुल महिला स्वरक्षा तो बहुत बड़ा मुद्दा है, उस पे तो काम करना बहुत जरूरी है, दूसरा उनको पुद स्वरोजगार देना, उनको अपने पैर पे खड़ा करना, उनको सिक्षित करना, और यह हम तभी से कर सकते हैं, जब स्कूल में बच्चे होते हैं, स्कूल सकते हैं, वही आत्म निर्भरता देता है, एक घर की किसी औरत में आत्म निर्भरता आने की मतलब घर का पूरा बच्चे भी सिक्षित हो जाते हैं, आपका आगे का भविश शबरने लगता है, जब आप लोगों के बीच जा रहे थे और कही न कई लखनों, ऐसी जगह हैं, जहां पर आप बड़े हुए हैं, हर एक अच्छा बुरा वक्त आपने इस लखनों में बिता हैं, लेकिन जब आप उस लखनों की इस हालत को देखते हैं, कि सड़के तूटी हुई हैं, कूडे का धेर लगा हुआ है, लोग आज भी परिशान हैं, उनका काम नहीं हो पा रह है, कि यदि राजे जैस्वाल की वाइट संगिता जैस्वाल, इस चुनाव में आप लोग घिता करके आगे बढ़ाते हैं, तो अपने आफ पूरा लखनों, अपने आफ इसमार सिती हो जाएगा, आज इसमार सिती का जबस्ती नाम दिया जा रहा है, लेकिन जदी चुनाव संगिता जी जीती है, तो मुझे पता उसके बाद इसमार सिती बनेगा, इसके पहले कुछ भी हो जाएगा, इसमार सिती बन नहीं सकता है, क्योंकि जनता को जबस्ता है, और पूरी तरह से जनता तयार बैटी है, कि अभी चार में को चुनाव वोड पढ़ने जा रहा है, प आप से भी जानना चाहूंगी, क्योंकि आप बता और पत्याशी मैदान में उतरी है, और अभी भी लोगों का यही माइंड सेट है, लोग यहीं सोचते हैं, क्या रहे, यह तो जीत गए है, उसके बाद तो हमारा काम होगा नहीं, हमारे शेतर में आएंगी नहीं, तो अब आप ऐसे में जनता को, महिलाओं को और बूढों को कैसे भरोसा दिला रही है, कि नहीं आप वाकई में जनता के लिए चुनावी मैदान में हैं? अब बहुत कम समय बचा है, ऐसे में आप यहां की जनता से क्या कुछ अपील करेंगी? मैं अपनी माताओं, बेहनों इन सभी से जरूर यह कहना चाहूंगी, कि आप ही परिवार की स्थम है और यही स्थम जब मजबूत होता है, तो परिवार मजबूत होता है, परिवार आप अपना मजबूत करिए, हम आप एकमत होकर आगे आएए, बढ़िए, कॉंग्रस को ब मिल्कुल धर्यवाद, संगीता जैस्वाल और राजेश कुमार जी हमारे साथ, जुनने के लिए तो भी आपने देखा कि लखनव से कॉंग्रस की प्रत्याशी, मेरपत की प्रत्याशी जो थी संगीता जैस्वाल वो हमारे साथ जुड़ी हुई थी, और वो बता रही थी कि अब ये कॉंग्रेस की तरफ से चुनावी मैदान में उतरी है तो अब ये लगाता लोगों से समर्थन मांग रही है कि जादा से जादा जनता का समर्थन इने मिले ताकि ये प्रचंड जीत के साथ यहां पर जो जनता है यहां का जो शेत्र है उसका विकास कर सके और साथ यसा अरिके से ये चिराव जीतने के बाद भी लोगों के लिए हर समय हर घड़ी और हर वक्त तैयार रहेंगी नगर संगराम के आज के हमारे इस खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेंगे प्राइम ट आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार